हेलो फ्रेंड, चलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ Kanha ji के लिए बहुत ही सुंदर से प्यारे से socks boot. तो देखिए, ये मैं तीन कलर से बनाऊंगी, ऑरेंज, वाइट और ग्रीन। आप अपनी पसंद के कलर ले लें। तो मेरे पास कमेंट आया है कि मैं आप छः नंबर Kanha ji के लिए boot बनाना बताऊं। तो आज हम बहुत ही प्यारे से boot बनाएंगे। तो देखिए, जिसके लिए मैंने ये यहाँ पे चौबीस फंदे लिए हैं। हाँ, ये पाँच से छः नंबर laddu गोपाल के लिए बहुत ही प्यारे से, बहुत ही आराम से आएंगे। तो ये चौबीस फंदे हैं। देखिए, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस और दो चौबीस। तो ये हमारे चौबीस फंदे हैं छः नंबर, पाँच से छः नंबर laddu गोपाल के लिए। पाँच को भी आएंगे और छः को तो आराम से आ जाएंगे। तो देखिए, ये मैंने ग्यारह नंबर सिलाई ली है और यहाँ पे देखिए हमें सिंगल ऊन से बनाना है। मैं डबल ऊन से बना रही हूँ, लेकिन हमें सिंगल ऊन से बनाना है। तो देखिए, ये मैं यहाँ पे दो सिलाइयाँ फंदे डालने के बाद दो सिलाइयाँ यानी कि बना चुकी हैं। दो लाइन हमारी इस तरह से बन जाएंगी जब हम दो सिलाइयाँ बनाएंगे, यानी कि दो दोनों तरफ की चार सिलाइयाँ होंगी और एक तरफ की दो सिलाइयाँ। तो ये हमारी दो लाइन इस तरह से बनेंगी। तो चलिए, सबसे पहले हम फंदे डाल लेंगे और दो सिलाइयाँ इस तरह से बना लेंगे। और उसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, फंदे घटाना शुरू करेंगे boot बनाने के लिए। तो देखिए यहाँ पे हम चार फंदे बना लेंगे इसी तरह से, एक, दो, तीन, चार। ये चार फंदे बना लिए। अब यहाँ पे हम दो फ-, दो का एक करेंगे। तो इसी तरह से हम फंदे यहाँ पे घटाएंगे। दो का एक करते हुए एक, फिर से दो का एक करेंगे, दो, फिर से दो का एक, तीन, फिर से दो का एक, चार, फिर से दो का एक, पाँच, छः, सात, ये देखिए आठ। तो ये हमने आठ बार दो का एक किया है, तो हमारे आठ फंदे यहाँ पे कम हो गए हैं। और चार फंदे इधर भी हम ऐसे ही बना लेंगे जिस तरीके से इधर बनाए हैं। तो एक, दो, तीन, चार। तो यहाँ पे हमने एक सिलाई पे फंदे घटा दिए हैं, यानी कि दो सिलाइयाँ बनाई हैं हमने यहाँ पे सिंपल, और तीसरी सिलाई पे हमने ये फंदे यहाँ पे घटा दिए हैं। तो उल्टी तरफ की सिलाई हम ऐसे ही बना लेंगे, सारे फंदों को उल्टे उल्टे। बहुत ही आसान है बनाने में और बहुत ही प्यारे लगते हैं laddu गोपाल को पहनाने में।
तो मेरे पास कमेंट आया कि मैं पाँच से छः नंबर लड्डू गोपाल के लिए socks बनाकर बताऊँ। ये देखिए, अब देखिए यहाँ पे हम फिर से एक सिलाई पे और फंदे घटाएँगे तो यहाँ पे हम चार फंदे बना लेते हैं। एक, दो, तीन, चार। फिर से हम दो का एक करेंगे, एक, फिर से दो का एक, दो, फिर से दो का एक, तीन, फिर से दो का एक, चार। तो अब के हम चार बार करेंगे। पहले हमने आठ बार किया था, अब हमने हम हमने चार बार किया है। अब अच्छा आगे के चार फंदे बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार। तो ये हमने यहाँ पे दो सिलाइयों पे फंदे घटा दिए हैं और उल्टी तरफ की सिलाई तो हमें ऐसे ही बनानी है। तो यहाँ पे देखिए मैं कलर चेंज करूँगी, मैं वाइट कलर लगाती हूँ। ये देखिए, तो ये हम वाइट कलर लगा लेंगे। पूरी सिलाई में हमें ये वाइट कलर लगाना है। ये देखिए हमने वाइट कलर लगा लिया। अब देखिए इस तरफ से हम हमें फंदे नहीं घटाने, ऐसे ही हम पूरी सिलाई को वाइट कलर से बना लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए, तो ये हमने यहाँ पे बना ली है वाइट कलर से ऐसे ही सिलाई। अभी देखिए इधर से भी हम एक सिलाई और इधर की बनाएंगे और एक सिलाई सीधी बनाएंगे, यानी कि एक सिलाई उल्टी और एक सिलाई सीधी वाइट कलर से ही। तो इसी तरह से हम बना लेंगे दोनों तरफ की। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने दो सिलाइयाँ दोनों तरफ की बना ली हैं। तो दो लाइन ये हमारी यहाँ पे इस तरह से वाइट कलर की बनी है। अब देखिए हम ऑरेंज कलर बनाए लगाएंगे, तो इसमें हम ऑरेंज कलर लगा लेते हैं।
इसमें हम ग्यारह नंबर सिलाई का यूज करेंगे और सिंगल ऊन से हमें बनाना है, डबल ऊन से नहीं बनाना है, सिंगल ऊन से बनाना है। अगर डबल ऊन से बनाएंगे तो हमारे बहुत बड़े बैठेंगे। यहाँ पे ये मेरी ऊन थोड़ी ज़्यादा ही पतली है, इसलिए मैं डबल से बना रही हूँ, लेकिन हमें सिंगल ऊन से ही बनाना है। ये देखिए, तो उल्टी तरफ से हमने ये बना ली है सिलाई। अब इधर से हम ऑरेंज कलर से बनाएंगे दो सिलाइयाँ। जैसे कि हमने यहाँ पे ये दो सिलाइयाँ बनाई हैं, इसी तरह से ये हमें ऑरेंज कलर से बनानी है। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होते हैं और देखने में भी बहुत ही सुंदर लगते हैं। Kanha ji को पहनाने के बाद बहुत ही प्यारे लगते हैं Kanha ji. ये देखिए, इस तरह से मैं यहाँ पे एक लाइन और बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये दो लाइन हमारे यहाँ पे बन गई ऑरेंज कलर की। ये देखिए, आप चाहें तो यहाँ पे कम बना सकते हैं, जैसे कि एक एक वाइट की और एक यहाँ पे ऑरेंज की, और एक सिलाई पे हम फंदे घटाएंगे। इस तरह से बना सकते हैं। मैंने इसलिए यहाँ पे ज़्यादा बनाई है कि हम यहाँ पे socks को पहनाने के बाद हम मोड़ सकते हैं, यानी कि जैसे कि नीचे की तरफ मोड़ते हैं, इस तरह से हम इसे मोड़ सकते हैं। अगर आपको छोटा बनाना है तो आप यहाँ पे सिलाइयाँ कम कर सकते हैं। इस इन सिलाइयों में हम इसे, जैसे कि मैंने दो दो बनाई है तो आप एक एक बना सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पे हम सारे फंदों को इस तरह से बंद कर देंगे, दो का एक करते हुए। ये देखिए, सारे फंदों को इस तरह से हम बंद कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने सारे फंदे बंद कर दिए हैं। तो इस तरह से ये हमारी इसकी शेप आई है। तो देखिए, हम इसकी अब सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे हम इस साइड को, ये हमारी सीधी साइड है, इसे अंदर की तरफ मोड़ेंगे इस तरह से, और यहाँ पे इस तरह से रखते हुए यहाँ से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो देखिए, धागा हम यहाँ पे लंबा कट करेंगे और उसी में हम सुई डाल लेंगे। तो चलिए, मैं यहाँ पर सुई डाल लेती हूँ। तो देखिए, ये मैंने सुई में धागा डाल लिया है और यहाँ से हम सिलना शुरू करेंगे। तो दोनों तरफ से चैन लेते हुए हम इसमें सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, इस तरह से सिलाई हम अच्छे से लगा लेंगे दोनों तरफ से चैन लेते हुए। ये देखिए, इस तरह से धागा थोड़ा लंबा सा ही कट करेंगे और यहाँ पे देखिए इस तरह से हम चैन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे।
ये देखिए, अब हम नीचे की साइड लगाएँगे तो यहाँ पे हम धागा में और सुई डाल लेते हैं। ये हमारा यहाँ पे ग्रीन कलर का धागा आ रहा है तो इसमें ही मैं डाल लेती हूँ। तो देखिए, मैंने धागा डाल लिया है। अब हम देखिए नीचे की तरफ सिलाई करेंगे। तो दोनों तरफ से चैन लेते हुए हम इस ऐसे ही इसमें सिलाई कर देंगे। सिलाई हम हल्के हाथ से ही लगाएंगे, खींचेंगे नहीं, और अच्छे से लगाएंगे। और यहाँ पे हम नॉट लगा देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें सिलाई लगा ली है। ये देखिए, अब हम इसे यहाँ पे सीधा कर लेंगे। तो ये धागे हैं, इन्हें हम कट कर लेंगे। उल्टा करने से पहले ही हम इन्हें इन सभी को कट कर लेंगे। जो हमारे फालतू धागे हैं, मेरे थोड़े ज़्यादा आ गए हैं, लेकिन इतने धागे नहीं रहते हैं। तो यहाँ पे हम इस तरह से इसे सीधा कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम इसे सीधा करेंगे। ये देखिए, बहुत ही प्यारा boot बनकर कंप्लीट हुआ है। ये देखिए, ये देखिए, बहुत ही आराम से हमारे laddu Gopal को आ जाएगा। और देखिए, यहाँ पे हम पहनाने के बाद इस तरह से इसे मोड़ सकते हैं। अगर आपको लंबा नहीं रखना है तो आप इस तरह से भी यहाँ पे इसे रख सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से हम दूसरा boot भी बना लेंगे, बिल्कुल इसी तरीके से। देखिए, बहुत ही प्यारा लग रहा है। देखिए, ज़रूर बनाकर पहनाइए अपने laddu Gopal को। ये देखिए, अभी गर्मियाँ हैं तो इसलिए पहले ही बना के रख लीजिए अपने laddu Gopal को पहनाने के लिए। तो हम सर्दियाँ आने की तैयारी करेंगे, तो उसके लिए हमें चाहिए laddu Gopal के लिए बहुत ही प्यारे प्यारे बूट्स, टोपी, ड्रेस। तो हम पहले ही बनाएंगे उनके लिए। ये देखिए, तो ये देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है ये हमारा। तो इसी तरह से हम बना दूसरा बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बना लीजिए। फ्रेंड्स, ये हमने दूसरा boot भी बना लिया। ये देखिए, ये भी बहुत ही प्यारा लग रहा है। ये देखिए, ये देखिए, तो ये दोनों socks हमारे बनकर कंप्लीट है, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। तो इसी तरह से आप भी बना लीजिए जिस तरीके से मैंने बनाए। ये देखिए, ये देखिए बहुत ही सुंदर आए हैं बनके। ये देखिए, तो आप भी बना लीजिए। प्लीज़ पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके भी बताएं अपने कि हमें ये आपको ये laddu Gopal के socks कैसे लगे।